12 की पारवती पुलिया के पास एनेच 27 पर एक बस अनियंतरित होकर पलट गई जिससे बस में सवार 20 से भी ज्यादा यातरी घायल हो गए सभी घायलों को अस्पताल में भरती करवाया गया जहां कुछ की हालत गंभीर बताई जा रही है दरसल ये बस कोटा होते हुए जहांसी जा रही थी जहां ट्रेक्टर ट्रॉली के अचानक आजाने से बस अनियंतरित हो गई फिलाल कलेक्टर नरेंदर गुपता एडिशनल एसपी विजय कुमार स्वनकार ने मरीजों का हाल जाना